नमस्कार, स्वागत है आपका Sansad TV पर। मैं हूं मनोज वर्मा और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Mudda Aapka. आज हम बात करेंगे कर्नाटक विधानसभा चुनाव 2023 की। कर्नाटक में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव 2023 के लिए चुनाव आयोग ने तारीखों का ऐलान कर दिया है। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने कर्नाटक विधानसभा चुनाव के लिए घोषणा करते हुए कहा कि 10 मई को मतदान होगा और 13 मई को नतीजे आएंगे। कर्नाटक में एक चरण में ही चुनाव होगा। कर्नाटक विधानसभा का कार्यकाल 25 मई को खत्म हो रहा है। कर्नाटक में उम्मीदवारों की नामांकन की तारीख 13 अप्रैल से शुरू है और आखिरी तारीख 20 अप्रैल है। वहीं नामांकन पत्रों की जांच 21 अप्रैल तक की जाएगी और उम्मीदवारी वापस लेने की अंतिम तारीख 24 अप्रैल है। कर्नाटक में कुल 224 विधानसभा सीटों में से 36 अनुसूचित जाति और 15 अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं। 173 सीटें समान श्रेणी के अंतर्गत हैं। कर्नाटक में इस समय भाजपा की सरकार है। कर्नाटक में आमतौर पर भाजपा, कांग्रेस और जनता दल सेकुलर के बीच मुख्य मुकाबला होता आया है, लेकिन इस बार राज्य में आम आदमी पार्टी सहित कई छोटे स्थानीय दल भी चुनाव की तैयारी कर रहे हैं। जाहिर सी बात है 2024 में lok sabha चुनाव होने हैं, उस लिहाज से दक्षिण भारत के इस राज्य कर्नाटक का चुनाव खासा महत्वपूर्ण हो गया है भाजपा और कांग्रेस के लिए। क्या परिणाम रहेंगे ये तो समय बताएगा, लेकिन इस चुनाव में कौन-कौन से मुद्दे प्रभावी रह सकते हैं, चुनाव आयोग की तैयारी कैसी है, चुनाव आयोग ने बुजुर्गों और दिव्यांगजनों के लिए कई घोषणाएं की हैं। तीन खास मेहमान मेरे साथ इस समय स्टूडियो मौजूद हैं, उनसे हम जो सामाजिक समीकरण है कर्नाटक के उसे समझने की कोशिश करेंगे। वरिष्ठ पत्रकार जी श्री दत्तन जी हमारे साथ इस समय स्टूडियो में हैं। श्री दत्तन जी, आपका स्वागत है Sansad TV पर। साथ ही हम बात करेंगे चुनाव विश्लेषक अजीत शुक्ला जी से। अजीत शुक्ला जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है Sansad TV पर। और शुरुआत श्री दत्तन जी मैं आपसे करूंगा। कर्नाटक का विधानसभा चुनाव, तारीखों का ऐलान हो चुका है। जाहिर सी बात है दक्षिण भारत का ये एक अहम राज्य है कर्नाटक राजनीतिक दृष्टि से। इस चुनाव को आप कैसे देख रहे हैं, कौन से मुद्दे आपको इस बार प्रभावी लग रहे हैं?
अ, मनोज जी, बीजे भारत भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बहुत बड़ा एक स्टेट है कर्नाटक। साउथ में एक ही स्टेट है जहां पर BJP so far has manage to come to power. इस लिहाज से ये बीजेपी के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। आपको इस, इसको सम अप करना है, इस इलेक्शन को कैसे सम अप करना है, मैं एक शब्द में, एक लाइन में बता देता हूँ। Popularity of Modi ji versus the sympathy factor of Rahul Gandhi.
Ji.
ये कांग्रेस के लिए भी आप देखिए, ऑर्गेनाइजेशनली बीजेपी के बीजेपी बहुत स्ट्रांग है कर्नाटक में। That way even Congress also, Congress का भी वहाँ पर बहुत अच्छा सा एक वर्चस्व है और वहाँ पर ये गांधी फैमिली के लिए एक सिंपैथी भी है that we can not ignore. But over the years what happened was that BJP with uh, support of Sangh has built a very formidable organization. Plus, आप देखिए साउथ में एक कोई स्टेट में modi जी का जो पॉपुलैरिटी, वहाँ पर जो स्थानीय लीडर्स है उनसे ज़्यादा है वो कर्नाटका में है।
जी।
आप देख आ, पिछले दिन वहाँ पर रोड शो हुआ था, आपने देखा होगा कितना बड़ा सा टर्नआउट था और women, children coming out in the roads to, so that way for BJP it is the Modi factor which is playing in favour of BJP. And another thing, आप देखेंगे तो बीजेपी का बाकी कांग्रेस का ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रांग है, फिर भी आप देखिए बीजेपी ने कैंपेन शुरू तो कर दिया है already. Today they have opened a very big media centre and campaign has started.
ji.
And छः महीने पहले से ही उन्होंने हाउस कैंपेनिंग शुरू कर दिया है because they know that there is an anti incumbency factor which has to be overcome. So that is why they have started their work very much right in earnest, and that is also helping BJP. And आप देखिए एक और बात है, वहाँ पर कांग्रेस में सबसे ज़्यादा रिबल्स है।
जी। चलिए, मैं, मैं पार्टियों की राजनीति को और समझने की कोशिश आपसे करूंगा।
रिबल्स
जो कर्नाटक की सामाजिक समीकरण है उनको भी जानने समझने की आप दोनों से कोशिश करूंगा। लेकिन चुनाव आयोग ने कुछ खास घोषणाएं की हैं। मसलन 80 साल से अधिक उम्र के लोगों और दिव्यांगों के लिए घर से मतदान की सुविधा शुरू की गई है और अधिक से अधिक लोग अपने मतदान का, अपने मत का प्रयोग करें, अपने इस अधिकार का प्रयोग करें, इस पर चुनाव आयोग का खासा जोर है। महिलाओं के लिए विशेष बूथ बनाए गए हैं, यूथ को काफ़ी इसमें इन्वॉल्व किया गया है। अजीत शुक्ला जी, अगर मैं ये जानना आपसे चाहूँ, समझना चाहूँ कि चुनाव आयोग लगातार इस बात की कोशिश कर रहा है आ, कि विधानसभा चुनाव वाले राज्यों में या चुनाव कोई भी हो उसमें अधिक से अधिक लोग जो हैं वो अपने मत का प्रयोग करें, अपने मत अधिकार का प्रयोग करें, इस्तेमाल करें।
जी।
इस पहलू को आप कैसे देखते हैं, खासतौर से जो सीनियर सिटीजन हैं, जो 80 साल से अधिक उम्र के लोग हैं, दिव्यांगजन हैं, उनको घर से मतदान की सुविधा?
हाँ, घर ये बहुत बहुत ही सकारात्मक कदम है अगर इसको देखा जाए तो, क्योंकि वहाँ कई ऐसे पॉकेट्स हैं, सर्टेन पॉकेट्स हैं जहाँ पे कि वोट शेयर कम रहा है, वोट परसेंटेज जो टर्नआउट रहा है वो कम रहा है। तो इसको ध्यान में रखते हुए उन्होंने इस तरह के निर्णय लिए हैं। ये बहुत ही सकारात्मक कदम है चुनाव आयोग का और लगातार कर रही है। और वो बहुत सारे ऐसे अभी इसी संदर्भ में बहुत सारे ऐसे नियम कानून और बहुत सारे ऐसे चीज़ों को लागू किया है जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा मतदान हो सके। हाँ, अगर ओवरऑल कर्नाटका की हम बात करते हैं, इतर अगर कर्नाटका की बात करते हैं तो कर्नाटका जो है वो अब एक बहुत ही अलग किस्म का राज्य है और एक राज्य में लगभग जो है वो चार पांच राज्य हैं।
जी
कर्नाटका को अगर मोटे तौर पे बांटें, हर लोग अलग अलग रीजन्स में बांटते हैं, लेकिन अगर मोटे तौर पे अगर हम बांटें तो एक साउथ कर्नाटका है जिसको ओल्ड मैसूरू रीजन बोलते हैं, नॉर्थ कर्नाटका है जहाँ पे हैदराबाद कर्नाटका और मुंबई कर्नाटका आता है, प्लस कोस्टल वाला रीजन है और ग्रेटर बेंगलुरु वाला रीजन है। जो ग्रेटर बेंगलुरु का रीजन है वहाँ पे जो है कांग्रेस और बीजेपी के बीच में और कुछ सीटों पर जो है वो जेडीएस के साथ ट्रायंगल फाइट होता है। अब वही अगर हम बात करते हैं ओल्ड मैसूरू रीजन में तो ट्रायंगुलर होता है और बीजेपी ने इनरोड किया है उस एरिया में जो ओल्ड मैसूरू रीजन है उसमें। जबकि अगर हम सेंट्रल कर्नाटका और कोस्टल कर्नाटका की बात करें तो सेंट्रल कर्नाटका और कोस्टल कर्नाटका जो है वो स्ट्रांग होल्ड रहा है भारतीय जनता पार्टी का, जबकि मुंबई कर्नाटका और हैदराबाद कर्नाटका जो है वहाँ कांटे की टक्कर है। तो ओवरऑल अगर आप पूरे पिक्चर्स को देखते हैं अगर, तो वहाँ पे जो सामाजिक ताना बाना है, अगर कर्नाटका के इलेक्शन को देखिए तो वहाँ पे लगभग चौवन परसेंट के आसपास ओबीसी हैं और लगभग सत्रह से अट्ठारह परसेंट दलित हैं और सात परसेंट जो है वो एसटी हैं, ट्राइबल वोटर्स हैं और लगभग चौदह परसेंट के आसपास मुस्लिम वोटर्स हैं।
जी।
और अगर आप वो ओबीसी जो चौवन परसेंट है उसमें जो सबसे बड़ा मुख्य जातियां हैं वो है लिंगायत, जो कि चौदह से सत्रह परसेंट के आसपास हैं, और उसमें वोकलिगा हैं जो आठ से चौदह परसेंट।
जी जी जी। शुक्ला जी, इस, इस इस वोकालिंगा और लिंगायत की जो राजनीति कर्नाटक में, इसको भी मैं समझने की कोशिश करूंगा। लेकिन कर्नाटक में पाँच करोड़ चौबीस लाख मतदाता हैं और इनमें से नौ दशमलव सत्रह लाख वोटर्स पहली बार अपने वोट का इस्तेमाल करेंगे। चुनाव आयोग ने यह भी कहा है कि एक अप्रैल 2023 को जो लोग 18 साल के हो रहे हैं वो भी वोट डाल सकेंगे, लेकिन इसके लिए एडवांस एप्लीकेशन दी जाएगी। तेरह सौ से अधिक मतदान केंद्रों को विशेष रूप से महिलाओं द्वारा संभाला जाएगा। ये सामाजिक स्तर पर अधिक से अधिक मतदान में लोग हिस्सेदारी कर सकें, इस लिहाज से चुनाव आयोग ने महिला बूथों को भी को भी विशेष रूप से तैयार इस बार करने का फैसला आ, किया है। ऑर्गेनाइजर के संपादक प्रफुल्ल केतकर जी भी मेरे साथ इस समय जुड़े हुए हैं। प्रफुल्ल जी, स्वागत है आपका Sansad TV पर। आ, कर्नाटक के विधानसभा चुनावों के लिए तारीख का ऐलान हो चुका है। आ, कर्नाटक का जो विधानसभा चुनाव है, जाहिर तौर पे 2024 से पहले राजनीतिक दृष्टि से दक्षिण भारत की राजनीति के लिहाज से खासा महत्वपूर्ण माना जा रहा है। ये राज बीजेपी के लिए भी महत्वपूर्ण है और कांग्रेस के लिए भी। आप कैसे देखते हैं इस बार चुनाव को?
देखिए, ये चुनाव महत्वपूर्ण दो कारणों से है।
जी।
एक तो कर्नाटक पिछले कुछ हम देख सकते हैं दशकों से एक तरीके से अस्थिर राजनीति का केंद्र रहा है। एक तरफ कांग्रेस और बीजेपी में कांटे की टक्कर रहती है और बीजेपी कुछ सीटें ज्यादा लेने के बाद भी, जैसे कि अपने पैनलिस्ट अभी बता रहे थे, ग्रेटर बेंगलुरु में और अन्य स्थानों पर भी बीजेपी एक अपना वर्चस्व बनाए रखने के बाद भी, खास करके ओल्ड मैसूरू रीजन में जहां पे जेडीएस का स्ट्रांग होल्ड है, वहां पे बहुत ज्यादा अपना प्रभाव ना जमाने के कारण कुछ सीटों से बीजेपी जब दूर रह जाती है तो बाकी अपोजिशन पार्टी साथ में आने का ट्रेंड हमको कर्नाटक में दिखता है। इस बार उसमें नॉर्दर्न रीजन में बेलगांव के बॉर्डर डिस्प्यूट का भी हिस्सा, कन्नड़ा सुप्रमसी का, कन्नड़ा भाषा के आधार पर राजनीति का, ये भी मामला जुड़ गया है।
जी।
दूसरी तरफ वोकलिगा लीडर्स को उतारकर रामनगर में जो दक्षिण अयोध्या है उसका मसला, एनईपी का इंप्लीमेंटेशन जिसमें पहला ऐसा राज्य कर्नाटक बन गया है, तो इन सारी अचीवमेंट्स को इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल में हम देखते हैं शिमोगा, बेलगांव, इन रीजन में बहुत ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, नए एयरपोर्ट्स आए, नया एक कॉरिडोर सेमीकंडक्टर को लेकर बेंगलोर से आगे डेवलप हो रहा है। तो इन चीजों को बीजेपी आगे रखने का प्रयास करेगी और ऐसे में मुझे लगता है कि क्वेश्चन यही रहेगा कि मैसूर रीजन में क्या बीजेपी इनरोड्स कर सकती है, और वो करती है तो शायद मुझे लगता है इस बार पिछले कुछ चुनावों का ट्रेंड जो है वो बदल सकता है और एक साफ तस्वीर हमारे सामने दिख सकती है।
आप प्रफुल्ल केतकर जी, एक बड़ा सवाल, एक बड़ा मुद्दा ये भी उभर के सामने आ रहा है कि भाजपा के जो बी एस येदियुरप्पा हैं, उनके बगैर, मतलब इस बार वो मुख्यमंत्री नहीं हैं, उनके बिना पार्टी चुनाव में उतर रही है, मतलब मुख्यमंत्री का फेस बी एस येदियुरप्पा नहीं है, और बी एस येदियुरप्पा और उनकी कास्ट लिंगायत एक बड़ा फैक्टर रही है कर्नाटक की राजनीति में। इस पहलू को आप बीजेपी की दृष्टि से कैसे देखते हैं, क्या कहना है इस मुद्दे पे आपका?
नहीं, ऐसा है कि आ, मुझे नहीं लगता इसका बहुत ज्यादा कोई फर्क पड़ने वाला है। आ, बहुत सारे प्रयासों के बाद भी लिंगायत समाज ये ट्रेडिशनली बीजेपी का स्ट्रांग होल्ड रहा है। स्वयं बसवराज बोम्मई भी उसी जाति से आते हैं।
इसमें सारा जो हम देखते हैं पिछले कुछ सप्ताह में जब जब चाहे गृह मंत्री अमित शाह गए या प्रधानमंत्री गए, पहली बार शायद येदियुरप्पा जी का वहां पे जन्मदिन इस तरीके से अस्सीवां मनाया गया, उनको केंद्रीय जो कार्यकारिणी राष्ट्रीय कार्यकारिणी बीजेपी की उसमें भी स्थान दिया गया। तो अपने आप में मुझे लगता है कि ये मैसेजिंग तो वहां पे कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा उसमें ये भी है कि कांग्रेस के पास ऐसा कोई कद्दावर नेता है नहीं कि जिनको लिंगायत समाज ये कह सके कि नहीं ये हमारा नेता है।
जी।
तो मुझे नहीं लगता कि उसके कारण बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ने वाला है। विषय ये है कि जो एक प्रोजेक्शन होता है कर्नाटक के बारे में, जो एक समस्या रही है कर्नाटक की, कभी भी आप देखिए तो बेंगलुरु छोड़कर पूरे कर्नाटक के संबंध में कहीं पे भी हम कर्नाटक के बाहर बहुत ज्यादा पॉजिटिव प्रोजेक्शन, कोई सकारात्मक चर्चा या किसी भी नेतृत्व के बारे में दिल्ली में कोई बहुत बड़ा कैंपेन हम देखते हैं कभी-कभी कि मध्य प्रदेश का भी चुनाव होता है या मध्य प्रदेश के भी मुख्यमंत्री, चाहे राजस्थान का हो चाहे उत्तर प्रदेश का हो, इवन दक्षिण के राज्यों का भी हम प्रेजेंस कहीं ना कहीं देखते हैं, तेलंगाना का देखते हैं, तमिलनाडु का देखते हैं, लेकिन कर्नाटक मैं मानता हूं कि बहुत बार इससे अछूता रह जाता है और उस कारण से राजनीति बहुत ज्यादा स्थानिक स्तर पर एक तरह से बन जाती है और ऐसे में एक चैलेंज हो जाता है कि आपने कुछ अच्छा भी किया हो तो उसको आप कैसे भुना रहे हो, किस तरह से प्रोजेक्ट कर रहे हो।
जी।
जब स्थानीय मुद्दे हावी हो जाते हैं तो आपका क्या एनईपी का, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का, क्या सेमीकंडक्टर कॉरिडोर, ये सारे मुद्दे क्या कनेक्ट करेंगे मतदाताओं के साथ?
जी।
मैं मानता हूं कि बीजेपी के सामने अपने कैंपेन स्ट्रेटेजी में सबसे बड़ा चैलेंज जो रहेगा वो ये रहेगा। और ऐसे में फिर modi फैक्टर कहां पे आ जाता है और modi फैक्टर इसको कैसे बुनाता है, ये भी मुझे लगता है एक बड़ा इशू वहां पे निश्चित रूप से रहेगा।
जी। जी। जा, जाहिर सी बात है, जाहिर सी बात है कर्नाटक में बीजेपी की सरकार है, विकास का एक मुद्दा रहेगा। भारतीय जनता पार्टी ने पांच सालों में जो विकास के कार्य करे हैं उसको बीजेपी वहां पर मुद्दा बना रही है और जो आने वाला घोषणा पत्र या जो विचार होगा बीजेपी का उसमें भी कर्नाटक का विकास एक प्रमुख मुद्दा बीजेपी की ओर से रहेगा। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की लोकप्रियता और येदियुरप्पा की आवश्यकता बीजेपी को, ये भी एक बड़ा मुद्दा है। और वो केमिस्ट्री, येदियुरप्पा और प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के बीच की जो केमिस्ट्री है उसका भी एक संदेश, एक संकेत जो हाल ही में प्रधानमंत्री जी का बंगलौर में और कर्नाटक के दूसरे शहरों में दौरा हुआ, उसमें देखने को भी मिला है कि लिंगायत बीजेपी के लिए कितना जरूरी है। जाहिर सी बात है, येदियुरप्पा के चलते लिंगायत समाज भारतीय जनता पार्टी के साथ बड़े पैमाने पर जुड़ा है। श्री दत्तन जी, येदियुरप्पा जी को लेकर बीजेपी की राजनीति, मैं इसे इसीलिए समझना चाह रहा हूं कि येदियुरप्पा जी और लिंगायत समाज एक महत्वपूर्ण भूमिका कर्नाटक की राजनीति में निभाता है, बीजेपी की दृष्टि से भी और वैसे भी।
बिल्कुल बिल्कुल।
आप इस पहलू को कैसे देखते हैं?
आ, आ, मनोज जी, ये जो लिंगायत समूह है वो एक मोनोलिथिक नहीं है। अभी आ, आपने सही कहा था, येदियुरप्पा वहाँ सबसे कद्देवर कद्देवर नेता था लिंगायत समूह का, बट इसलिए पिछले बार इलेक्शन में भी आप देखिए वो बीजेपी के साथ ही था। कांग्रेस में इतना बड़ा लीडर नहीं है, इनको पूरा इनको पूरा समूह को इनके साथ आप आपको शायद याद होगा, ये इनको एक माइनॉरिटी स्टेटस देने का इश्यू था पिछले इलेक्शन में, फिर भी आप देखिए बीजेपी के साथ वो खड़े रहे। तो इसलिए मेरे ख्याल से वो BJP is in a position to bag considerable support from the Lingayat community.
जी जी, चलिए तो जी
ये मेरा। और एक और चीज़ मैं बता, वो वोकलिगा कम्युनिटी है, वहाँ पर भी बीजेपी ने अपना, आप देखिए मंड्या में वहाँ पर अभी बीजेपी के साथ है, वो एमपी जो सुमलता है वो बीजेपी के साथ है। तो that way also they have tried to focus on some thirty thirty two seats. उसमें पिछले बार वेफर तीन मेजॉरिटी में जहाँ पर आया था वहाँ पर बीजेपी फोकस कर रहे हैं।
जी, जाहिर सी बात है कर्नाटक में बीजेपी का आधार पहले से बड़ा है, संगठन मजबूत हुआ है, बीजेपी के पास कई तमाम नेता हैं, पार्टी के जो इस समय संगठन महामंत्री हैं उनका ताल्लुक कर्नाटक से है, तमाम बीजेपी के नेता इस समय केंद्रीय राजनीति में हैं कर्नाटक से। लेकिन बात अब कांग्रेस की और जेडीएस की, क्योंकि एक पिछली बार भी गठबंधन बना था और चुनौती कांग्रेस के सामने भी है। अजीत शुक्ला जी, अगर मैं कांग्रेस की बात करूं तो कांग्रेस में भी कई खेमे नजर आते हैं यहाँ पर। ऊपर से कांग्रेस एक लगती है, लेकिन एक कांग्रेस डी शिव कुमार जी की है, डी के शिव कुमार जी की, और दूसरी सिद्धरमैया जी की है। दो बड़े चेहरे कांग्रेस में आमने सामने हैं। और दिल्ली में कांग्रेस के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं खड़गे साहब, वो हैं।
जी
कांग्रेस के लिहाज से कर्नाटक की राजनीति को आप कैसे देखते हैं, पहला सवाल। दूसरा सवाल मेरा आपसे ये है कि क्या कांग्रेस और जेडीएस साथ आएंगे या जेडीएस अकेले चलेगा?
देखिए, सबसे पहले तो कांग्रेस के लिए बहुत बड़ा हिस्टोरिकल स्टेट रहा है। आप देखिए, दो दो बार अगर कांग्रेस कमबैक हुई है अगर, तो वो सेवेंटीज़ में जो है वो इंदिरा गांधी कमबैक हुई थी कर्नाटका से, चिकमंगलूर से, और उसके बाद फिर बेल्लारी से जो है 99 में कमबैक हुआ था कांग्रेस, सोनिया जी आई थी। तो दोनों आप कांग्रेस हमेशा से जो है एक प्रो रहा है। जब पूरे देश में जो है एंटी कांग्रेस लहर चल रहा था तो वहाँ पे कांग्रेस जो है वो आ गई थी। हालांकि जो है उसके बाद देव हेगड़े साहब का गवर्नमेंट बनी, क्योंकि वो जो है देवराज उर्स को जो है वो अर्स को जो है वो कर दिए थे, ह्यूमिलेट किए किए थे, इंदिरा गांधी ने ह्यूमिलेट किया था। उसके बाद वही चीज़ वही उसके बाद भी हुआ जब कांग्रेस के साथ, पहले कांग्रेस का जो है कांग्रेसी बताते हैं ये कि वो कांग्रेस का एक नेचुरल स्टेट है। उसके बाद हुआ क्या कि वीरेंद्र पाटिल जब आए तो वीरेंद्र पाटिल के समय में वो उन्होंने राजीव गांधी ने उनको ह्यूमिलेट कर दिया, इसकी वजह से जो है वो लिंगायत वोट जो है वो डेजर्ट कर गया। उसके बाद फिर धीरे धीरे जो है वो दूसरी पार्टियां, और निसंदेह अगर आप करंट स्थिति की बात करते हैं तो करंट में जो है वो येदियुरप्पा जो है लिंगायत के सबसे मजबूत और सबसे स्वीकार्य स्वीकार्य सभी लिंगायतों में स्वीकार वाले नेता माने जाते हैं और सबसे ज़्यादा वो लोकप्रिय नेता हैं येदियुरप्पा, इसमें कोई संदेह नहीं है। जबकि अगर आप कांग्रेस की बात करते हैं तो कांग्रेस में जो है वो सिद्धारमैया और डीके शिवकुमार हैं। डीके शिवकुमार जो है वो वोक्कालिगा हैं और सिद्धारमैया कुरुवा जाति से आते हैं। और उन्होंने जो है पिछली बार जब वो बहुत सारे अन्य भाग्य योजना वगैरह चलाया, पाँच साल का पूरा सफल शासन चलाया, तो उन्होंने अहिंदा एक कॉन्सेप्ट बनाया था। कुरुवा के साथ जो ओबीसीज हैं, जो वोक्कालिगा और लिंगायत को छोड़कर जो अदर जो है ईडीगा है या और जो छोटी छोटी जातियां हैं, जो कोली हैं या और छोटी छोटी बहुत सारी एक डेढ़ परसेंट वाली जो जातियां हैं, उन लोगों को मिलाकर अहिंदा मुस्लिम दलित वगैरह को जोड़ के बनाया था। और वहाँ का जो कास्ट डायनेमिक्स है वो बड़ा ही कॉम्प्लेक्स है। वहाँ पे दलित भी दो तरीके के हैं, एक राइट दलित हैं, एक लेफ्ट दलित हैं। जो लेफ्ट दलित हैं वो यूजुअली जो है वो वोट कर रहे हैं, पिछले इधर रिसेंट हिस्ट्री में देखा गया है वो बीजेपी को लेफ्ट दलित, और राइट दलित जो है वो कांग्रेस को कर रहे हैं। जो अभी एक केंद्रीय मंत्री भी हैं जो लेफ्ट दलित से हैं कर्नाटका में, नारायण स्वामी। तो वहाँ का बड़ा ही कॉम्प्लेक्स कैरेक्टर है। इन लोगों में आपस में वहाँ पे एम बी पाटिल भी हैं। एम बी पाटिल जो है लिंगायत के नेता हैं, कांग्रेस कैंपेन कमेटी के बनाए गए हैं चेयरमैन। तो वहाँ पे कई धरों में बटा हुआ है कांग्रेस। कांग्रेस के लिए सबसे बड़ा चैलेंज ये है, डीके शिवकुमार से डीके शिवकुमार और सिद्धारमैया दोनों में आए दिन होता रहता है। लेकिन अगर ओवरऑल हम अगर पूरे को देखते हैं तो सिद्धारमैया जो है वो सबसे पॉपुलर नेता हैं कांग्रेस में, और लेकिन सिद्धारमैया जो है वो आए तो हैं जेडीएस से, इस वजह से जो ओरिजिनल कांग्रेस के लोग हैं उनके साथ एंटीपैथी है उनका। तो ये आपस में बड़ा ही एक उलझन वाला स्थिति हमेशा बना हुआ रहता है, सत्ता में रहने पर भी था और जब लोग ये विपक्ष में गए तब। अब कांग्रेस के सामने सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि वो तीन चार जो उनके धरे हैं, पहला तो सबसे बड़ा प्रमुख धरा जो है वो डीके शिवकुमार और सिद्धारमैया का है, इसको कैसे वो एक साथ जोड़ के रखते हैं। और दूसरा सबसे बड़ा चैलेंज ये होगा कि जो जो दूसरी और जातियां हैं, क्योंकि आप किसी एक जाति विशेष के आधार पे नहीं जीत सकते हैं। हर जाति में रैशनल वोटर्स होते हैं, फर्स्ट टाइमर वोटर्स होते हैं, लास्ट टाइम डिसाइड करने वाले वोटर्स होते हैं।
जी।
और ये इलेक्शन इतना कांटे का है कि इसमें लास्ट टाइम डिसाइडर वोटर और फ्लोटिंग वोटर्स जो है बहुत ज़्यादा महत्व रखेंगे। तो अब ये देखना पड़ेगा इस चीज़ को कि इन लोगों का आपस में, क्योंकि अभी तो 125 सीटों का उन्होंने घोषणा किया है भारतीय कांग्रेस ने, और जेडीएस ने 97 टिकट का घोषणा किया है अभी। तो ये देखना पड़ेगा आगे कि ये लोग जो है आगे जो रेस्ट वाला है जहां पे एप्लीकेशंस कम थे उनको तो घोषणा इन लोगों ने कर दिया, जहां पे 20-20 25-25 लोग एप्लीकेशन किया हुआ है टिकट के लिए, अब उसमें ये वो उस, उस, उस चीज को ये कैसे सॉल्व करते हैं।
जी।
दूसरी रही बात, दूसरा सवाल एक बार फिर से याद दिलाइएगा आप।
जी जी, जेडीएस और कांग्रेस का गठबंधन को लेकर मेरा सवाल था।
हाँ हाँ जेडीएस, हाँ बस बस जेडीएस जो है अगर दोनों लोग गठबंधन करेंगे तो बड़ा पोलराइजेशन होने की संभावना है, तो वो जो है भारतीय जनता पार्टी को फायदा हो जाएगा।
जी जी
इसलिए बीजी कांग्रेस नहीं चाह रही है कि वो गठबंधन करे, कांग्रेस ये चाह रही है कि वो,
जी, चलिए, ये किसे किसे फायदा होगा किसे नहीं होगा ये तो समय बताएगा।
हाँ, क्योंकि लोकसभा, पिछले लोकसभा चुनाव में इसका प्रमाण है, पिछला लोकसभा चुनाव प्रमाण है, दोनों एक साथ लड़े और उनकी हश्र हो गई कि ये एक सीट।
जी जी, लेकिन जी श्री श्री जी श्री दत्ता श्री दत्तन जी, कर्नाटक में विकास का मुद्दा है, जाहिर तौर पे डबल इंजन का मुद्दा भी रहेगा क्योंकि बीजेपी की सरकार कर्नाटक में भी है और दिल्ली में भी है। विकास एक बड़ा मुद्दा बीजेपी की तरफ से रहेगा, लेकिन कुछ वैचारिक मुद्दों के कारण भी कर्नाटक की राजनीति, कर्नाटक की सियासत गर्म रही है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
वो मुद्दे कौन से होंगे?
एक तो है वो रिजर्वेशन का, वो वहाँ पर मुसलमानों का रिजर्वेशन निकाल दिया उन्होंने, वो फोर परसेंट था, वो वो हटा दिया है।
जी।
वो वोकलिंगा और इस वोकलिगा और लिंगायत को उसमें बांट दिया है, बीच में बांट दिया है। और आपने देखा होगा वहाँ पर हिजाब वाला मुद्दा बहुत अहम था, वो कर्नाटका का ही वहाँ से ही उठा था वो मुद्दा।
जी
वो सब वहाँ जो दक्षिण कन्नड़ा सर ने ऐसे बोला था, वो वहाँ पर ये सब इश्यू रेलेवेंट रहेगा। तो these are some of the issues. And development का तो uh, modi जी जब आएंगे तो development is will be one of the major issues which will be talked about.
जी, जाहिर सी बात है, कर्नाटक विधानसभा का चुनाव बेहद दिलचस्प रहने वाला है। जाहिर तौर पे दक्षिण भारत की सियासत के लिहाज से भी, भारतीय जनता पार्टी के लिहाज से भी, कांग्रेस और जेडीएस के लिहाज से भी जो कर्नाटक का चुनाव है उसके कई दिलचस्प पहलू हैं। आने वाले समय में एक एक करके वो उभर के सामने आएंगे, कौन किसके साथ गठबंधन करता है, कौन किसके साथ नहीं करता है। आप तीनों ने इस कार्यक्रम में भाग लिया, Sansad TV से बात की, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो आज इस कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।